Hello my dear students and welcome to Dream Classes. और आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं, एक बेहतरीन कैलकुलेशन का ट्रिक हम आपको बताने वाले हैं कि जब संख्याएँ सौ के नजदीक हो, सौ के नजदीक का मतलब क्या, सौ से कम भी हो सकता है, सौ से ज्यादा भी हो सकता है, और एक सौ से कम और एक सौ से ज्यादा, मतलब इस तरह का कंडीशन हो, इस तरह की संख्याएँ हो, तो कैसे हम बहुत कम टाइम में आ, इसका शॉर्ट ट्रिकली सॉल्यूशन कर सकते हैं, मतलब कैलकुलेशन कर सकते हैं किस तरह से। ठीक है, जैसे पहले मैंने आपको, मैंने लिखा है हेडिंग में, ये धमाकेदार ट्रिक है ये, और फर्स्ट हेडिंग है सौ के नजदीक की संख्याएँ हो। सौ के नजदीक में अगर हम यहाँ पर टाइप वन बना दे, ठीक है, टाइप वन में हम लिखे कि जब संख्या जो हो सौ से अधिक हो, दो तीन टाइप में करेंगे हम सॉल्यूशन, और काफी कम टाइम में बहुत बेहतरीन क्लास आज हम करेंगे, बहुत बेहतरीन बेहतरीन चीजों को आज हम सीखेंगे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत काम देने वाला है। जैसे मान लीजिए सौ के नजदीक हो, एज लाइक अगर हम सॉरी सौ से अधिक हो, अगर हम मान लीजिए कि ये क्वेश्चन लेते हैं one zero five into one zero six, ठीक है, one zero five into one zero six अगर हम इसको गुणा करते हैं तो आप खुद सोच कर देखिए कि इसमें कितना टाइम लगेगा। एज लाइक अगर हम इसको नॉर्मल करें one zero five into one zero six, ठीक है, one zero five into one zero six, छह पच्चीस तीस के जीरो तीन, यहाँ छह बार में जीरो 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 और एक बार में फाइव जीरो वन, ठीक है, नाउ जीरो थ्री और ये आपका हो जाएगा, ये फाइव है ना, सिक्स फाइव वन, और ये आपका हो जाएगा वन वन। एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल टाइम लगा, वो तो हमारा कैलकुलेशन बढ़िया है तो हमने फास्ट कर दिया। बहुत सारे बच्चे कुछ ऐसे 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 उंगलियाँ फेरते रह जाते हैं और उनसे हो तो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जहाँ आपको थर्टी से फोर्टी सेकेंड लग रहा है, वहाँ अगर हम चार से पाँच सेकेंड में इस चीज को कर सकते हैं तो क्या ये आपके कॉम्पिटेटिव या सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए बेहतरीन नहीं माना जाता है? ऑब्वियसली। चलिए देखिए कैसे करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल अब पहले तो हम थोड़ा सा बढ़िया से सीखते हैं, फिर ट्रिक यूज करेंगे, मतलब एकदम इतना स्पीड सीख लेंगे ना इस चीज को कि आप कभी कल्पना नहीं कर सकते। सौ से कितना अधिक है तो इधर पाँच अधिक है, इधर सौ से कितना अधिक है सर, इधर छह अधिक है। आप क्या करो, इन दोनों को गुणा, अच्छा पाँच स्टेप में बनाओ, तीन चार पांच, पाँच स्टेप में राइट साइड दो ही स्टेप रहेगा, इधर नहीं नहीं हाँ राइट साइड दो ही रहेगा, इधर दो भी रह सकता है, तीन भी रह सकता है, पाँच हमने बनाया, जरूरी नहीं है, आप चाहें तो चार भी बना सकते हैं, लेकिन जरूरत पड़े तो पाँच कर देंगे, ठीक है। लेकिन बढ़ाना और घटाना इधर करेंगे, उधर फिक्स होता है दो स्टेप। अब क्या करना है कि इधर सौ से, क्योंकि टॉपिक क्या है भाई, सौ के नजदीक है, तो बेस हमने सौ माना है, सौ से पाँच अधिक है प्लस फाइव, सौ से छह अधिक है प्लस सिक्स, इन दोनों को आप गुणा करिए, छह पचे तीस, आप उधर रख दो राइट साइड। अब क्या करना है, अगर आप इस 105 को उठाते हैं तो इधर वाला ऐड करना है, जस्ट तिरछा तिरछी, तो 105 प्लस छह एक सौ ग्यारह। अगर आप 106 लेते हैं तो इस 5 को ऐड करना है, यानी दोनों कंडीशन में सेम ही आएगा, यानी अगर 105 प्लस 6 करते तब भी 111 और 106 प्लस 5 करते तब भी 111, one triple one three zero. Now One zero eight into into one zero four. अब देखिए, अब धीरे धीरे जो है वो धीरे धीरे चीजों को सीखते चलेंगे, चार पांच स्टेप लेते हैं। अब क्या करना है, लिखने की जरूरत नहीं, ये जो हम लिख रहे थे ना ये लिखने की जरूरत नहीं, धीरे धीरे शॉर्ट करते चलेंगे। कितना अधिक है हमको भी पता है, सौ से आठ अधिक है, इधर कितना अधिक है, चार अधिक है, तो आठ चक बत्तीस। समझिए इस चीज को, कॉन्सेप्ट को समझिए। आठ अधिक है तो हमने आठ लिया, चार अधिक है तो हमने चार लिया, आठ गुने चार कर दिया, हो गया उधर बत्तीस। अगर आप इस एक सौ आठ को उठाते हैं तो बताइए इधर कितना अधिक है, कहेंगे सर चार अधिक है, तो एक सौ आठ और प्लस चार करना है एक सौ बारह। और अगर आप एक सौ चार को लेते हैं तो इधर कितना अधिक है, कहेंगे सर आठ अधिक है, एक सौ चार प्लस आठ, यानी दोनों कंडीशन में one one two three two. Now question number three, one zero five into one zero seven, एक दो तीन। अब देखिए स्टेप भी लेने की जरूरत नहीं, खुद भी समझदार होते चलते हैं। राइट साइड दो स्टेप, लेफ्ट दो तीन, डिपेंड करेगा क्या काम हो रहा है। कितना अधिक है, पांच अधिक है, कितना अधिक है, सात अधिक है, सात पचे पैंतीस। कॉन्सेप्ट का समझिए, एकदम काम आएगा। पांच अधिक है, सात अधिक है, सात पचे पैंतीस। अगर आप इस एक सौ पांच को लेते हैं तो सिर्फ इसको जोड़ना है, एक सौ पांच प्लस सात एक सौ बारह। और अगर आप एक सौ सात को लेते हैं तो सिर्फ एक, इस पांच को जोड़ेंगे, एक सौ बारह। ठीक है, क्या होगा, one one two three five. एक बार कैलकुलेटर निकाल के देखना, कैलकुलेटर से अगर ये कम स्पीड पड़े ना तो फिर बताना मुझे। आइए देखते हैं और कुछ। अगर मैं लूं one zero nine into one zero three, कुछ फास्ट फास्ट कुछ क्वेश्चन करते हैं। One zero eight into one zero nine, one zero three into one zero six, one zero four into one zero nine, one zero two into one zero three, one zero four into one zero two. ठीक है, एकदम एकदम धमाकेदार गति के साथ एकदम करेंगे ये क्वेश्चन सॉल्व। कुछ ऐसे भी क्वेश्चन लिया है जो हमने जो सौ से एकदम नजदीक में आते हैं। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन कितना अधिक है, ध्यान से सुन, देखते चले, अपनी आंखें जो है, अपनी निगाहें जो है इस पैनल के ऊपर बिल्कुल गड़ा के रखिएगा, सीख जाएंगे आप, हमारा भरोसा रखिए। नौ अधिक है, तीन अधिक है, नौ तिया सत्ताईस, इधर नौ अधिक है, उधर तीन अधिक है, नौ तिया सत्ताईस। अगर आप इस एक सौ नौ को लेते हैं तो सिर्फ तीन जोड़िएगा, नौ तीन एक सौ बारह। आठ अधिक है, नौ अधिक है, नौ अठी बहत्तर। अगर आप एक सौ आठ को लेंगे तो सिर्फ इस नौ को जोड़ेंगे, एक सौ आठ प्लस नौ एक सौ सत्रह। ये तीन अधिक है, इधर छह अधिक है, छह तिया अठारह। एक चीज और याद रखना, एकदम बिल्कुल भूलना नहीं, राइट साइड दो स्टेप फिक्स होता है। ठीक है, राइट साइड दो फिक्स होता है, ना तो दो से कम ना तो दो से ज्यादा। लेफ्ट के ऊपर डिपेंड करता है क्वेश्चन के ऊपर, दो तीन चार जो भी हो जाए, ऐसा होता है और एवरेज आपको दो से तीन ही दिखेगा। तो तीन अधिक है, छह अधिक है, छह तीन अठारह। अगर आप इस एक सौ तीन को लेते हैं तो छह जोड़ेंगे, एक सौ नौ। चार अधिक है, नौ अधिक है, नौ चक छत्तीस। अगर आप एक सौ चार को लेंगे तो नौ जोड़ेंगे, एक सौ तेरह। दो अधिक है, तीन अधिक है, नौ, यहां चेक करेंगे, दो अधिक है, तीन अधिक है, ध्यान से समझिएगा इस चीज को, ठीक है। दो अधिक है, तीन अधिक है, कहिएगा सर दो तिया तो छह हो रहा है, दो तिया छह हो रहा है, आपको आपने बोला दो स्टेप होना चाहिए, तब क्या करेंगे, छह के ऊपर जीरो बैठा दें, ना, तब तो ये साठ हो जाएगा। छह हो रहा है ना तो आप ऐसे लिखिए। क्यों? क्योंकि हमने बोला राइट साइड दो स्टेप होना ही। अच्छा ये गलत हो गया जी, नौ चार एक सौ तेरह गलत हो गया, नौ चार छत्तीस और एक सौ चार प्लस नौ, हाँ यहाँ पे मिस्टेक हो गया था, कोई बात नहीं, वो तो आप समझ रहे हो ना। दो अधिक है, तीन अधिक है, दो तीन छह, हमने बोला राइट साइड जो उधर जो होगा ना, ना तो दो से कम ना तो दो से ज्यादा, तो ये दो कम तो हो गया था, ये दो तीन छह ही हुआ, तो हमने दो तीन छह की जगह पर छह ना लिखकर जीरो छह कर दिया, क्योंकि अगर हम छह को उधर करते तो साठ हो जाएगा, और अगर आप एक सौ दो लीजिएगा तो तीन जोड़ना पड़ेगा, सॉरी ये तीन जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप एक सौ दो लेंगे तो इस तीन को जोड़ेंगे तो एक सौ दो प्लस तीन एक सौ पांच, और अगर आप एक सौ तीन को लेंगे तो ये दो जोड़ेंगे, एक सौ तीन प्लस दो एक सौ पांच, यानी दोनों कंडीशन में वन जीरो फाइव। चार अधिक है, दो अधिक है, चार दूनी आठ ना लेकर जीरो आठ लिखेंगे, और ये एक सौ चार लेंगे तो दो जोड़ेंगे एक सौ छह। यहां तक बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, लेकिन यहां पे थोड़ा सा परेशानी होगा। अगर हम एक सौ बारह गुने एक सौ दस लेते हैं, एक सौ ग्यारह गुने एक सौ बारह लेते हैं, एक सौ बारह गुने एक सौ तेरह लेते हैं, तब थोड़ी सी परेशानियां आपको बढ़ेगी और दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। पर मैं तो हूं, एक दो तीन चार पांच, राइट साइड कितना? राइट साइड फिक्स है, दो ही स्टेप। कहिएगा सर एक सौ से कितना अधिक है? सर जी सौ से बारह अधिक है। सौ से कितना अधिक है? सर दस अधिक है। बारह गुणे दस करेंगे तो कहिएगा सर बारह गुणे दस तो करिएगा तो एक सौ बीस हो जाएगा। ये बारह अधिक है, ये दस अधिक है, बारह दहे के एक सौ बीस, कोई बात नहीं, राइट साइड आप बीस लिख दो, दिख रहा है ये? हाँ एक राइट साइड आप बीस लिख दो, हाथ में एक हो जाएगा, क्योंकि बारह इधर अधिक है और इधर दस अधिक है, तो बारह गुणे दस एक सौ बीस। अब एक सौ बीस तो लिख नहीं सकते हम चीजों को, क्योंकि हमने बोला राइट साइड दो स्टेप होना चाहिए, तो बारह दहे के एक सौ बीस लिख दीजिए ना, उधर बीस कर दीजिए, एक अपने हाथ में पकड़े हुए रहिए। और अगर आप एक सौ बारह लेते हैं तो ये दस अधिक है, सबको पता है, अगर हम एक सौ बारह लेंगे तो दस अधिक है, तो बारह और दस, एक सौ बारह और दस, एक सौ बाईस, और हाथ में एक था, ध्यान से कितना, एक सौ तेईस। फिर से कितना अधिक है, ग्यारह अधिक है, कितना अधिक है, बारह अधिक है, सौ से ग्यारह अधिक है, सौ से बारह अधिक है, बारह गुणे ग्यारह एक सौ बत्तीस होता है, एक सौ बत्तीस नहीं लिखना है, क्या लिखना है, बत्तीस लिखना है। हाथ में कितना जी, ये भूलना नहीं है, इस हाथ में एक है वो भूलना नहीं है। और अगर हम एक सौ ग्यारह लेते हैं तो बारह जोड़ेंगे, ग्यारह बारह एक सौ तेईस। और अगर हम एक सौ बारह लेते हैं तो सिर्फ इस ग्यारह को जोड़िएगा, तो एक सौ बारह प्लस ग्यारह एक सौ तेईस, और उधर एक हाथ में था एक सौ चौबीस। This is the right answer of this question. अगर एक सौ बारह लेते हैं, सॉरी ये बारह अधिक है, तेरह अधिक है, तेरह गुने बारह, तेरह दें एक सौ तीस, तेरह दूनी छब्बीस, तीस बीस पचास प्लस छह, एक सौ छप्पन। एक सौ छप्पन नहीं लिखना है, कितना लिखना है जी, छप्पन लिखना है। और अगर हम एक सौ बारह लेते हैं तो, तो तेरह जोड़ेंगे, ठीक है, बारह तेरह एक सौ पच्चीस, और लेकिन एक हाथ में था क्योंकि एक सौ छप्पन का छह, एक सौ छप्पन का हमने छप्पन लिखा, क्योंकि राइट साइड दो स्टेप लिखना है, तो बारह तेरह एक सौ पच्चीस प्लस एक, One two six five six is the right answer of this question. Clear? Step two, ठीक है, फर्स्ट स्टेप में था ये, अब हम उठाएँगे स्टेप टू। स्टेप टू में हम क्या करेंगे कि जब संख्या, जब संख्या सौ से कम हो, देखिए अच्छा एक चीज और, साइन भी बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, लेकिन यहाँ हमने इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं माना क्योंकि 105 में ये प्लस पांच था और ये 106 में प्लस छह था, तो प्लस इधर भी प्लस इधर भी, प्लस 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 ही होता है, इसलिए साइन ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन वही अगर दोनों जगह कुछ और रहे या इधर उधर रहे तो परेशानी आपको होगी। नाउ सौ से कम हो, कौन सा, छियानवे गुणे चौरा, छियानवे गुणे पंचानवे, संतानवे गुणे छियानवे, पंचानवे गुणे संतानवे, अंठानवे गुणे इक्यानवे। यही चीज अगर मानिए ना, छियानवे गुणे पंचानवे, कष्ट कितना है पहले ये आप देखिए, अपने अंदर परेशानियों को ढूंढिए कि सर ये कर... अच्छा ये रूल कहाँ पे लागू लागू होगा, जब संख्याएँ सौ के आसपास हो। सौ के आसपास का मतलब मैक्सिमम आप 120 तक जा सकते हैं, मिनिमम 80 के आसपास। अब 140 लेके जाइए तो 100 के आसपास होगा, वो तो 150 के आसपास चला गया। मतलब जो आपके दायरे में हो, आपके अंडर हो, आप उस तरह के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन हमारे ट्रिक के थ्रू कर सकते हैं। अब देखिए छह पच्चीस तीस के जीरो हाथ में रहा तीन, नौ पच्चीस पैंतालीस, तीन अड़तालीस, समझिए परेशानी कितना है। छह पच्चीस तीस के जीरो हाथ में रहा तीन, कहीं भूल भी जाइएगा वो भी परेशानी हो गया। नौ पच्चीस पैंतालीस, तीन अड़तालीस, नौ छह चौवन के चार हाथ में रहा पांच, नौ नौ इक्यासी, पांच छियासी, ठीक है, जीरो आठ चार बारह, ठीक है, आठ छः छः चार दस और एक ग्यारह, नाइन वन टू जीरो। तो ये, ये तो भाई हमारा कैलकुलेशन ठीक है तो हमने फास्ट कर दिया, लेकिन जो नॉर्मल बच्चे होते हैं जिनका नॉर्मल कैलकुलेशन है उनको परेशानी हो गई। और आपको पता है कि कैलकुलेशन की कितनी वैल्यू है इस तरह के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। चलिए आइए सीखते हैं। आइए 96 into ninety five, 96 into ninety five without any pen, short trick solution. अच्छा थोड़ा मैं इधर लिख दूं, 96 इंटू 95, सीखते हैं जी। एक दो तीन चार, इधर कितना होगा उससे हमको मतलब नहीं है, उधर कितना होगा दो साइड, उधर दो ही साइड रखना है, तीनों जितना भी इस तरह का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, राइट साइड दो स्टेप, लेफ्ट में कितना रखना है वो डिपेंड करेगा क्वेश्चन के आकार पे कि हम क्या कर रहे हैं। चलिए टॉपिक क्या है, टॉपिक है संख्याएँ सौ के नजदीक हो, और उसमें हमने सेकंड स्टेप उठाया कि संख्या सौ से कम हो। मतलब आपका आधारशिला क्या आया, आपका आधारशिला है हंड्रेड, सौ। तो आप बताइए ये सौ से क्या लग रहा है, कहेंगे सर सौ से चार कम है और क्या, माइनस फोर। ये क्या लग रहा है? कहेंगे सर सौ से पाँच कम है, माइनस फाइव। देखो ऐसा नहीं कि छियानवे का छह लिख देना, वहाँ एक सौ चार था तो चार लिख रहे थे, एक सौ आठ था तो आठ लिख रहे थे, वो था सौ से आठ अधिक, यहाँ है सौ से कम, तो सौ से ये नाइन्टी सिक्स है तो सौ से कितना कम है? ऑब्वियसली चार कम है, और ये सौ से कितना कम है? पाँच कम है, तो यहाँ माइनस फोर माइनस फाइव। अच्छा माइनस माइनस ऑटोमेटिकली प्लस होता है, माइनस इंटू माइनस क्या होता है? प्लस होता है, यानी यहाँ पे भी साइन का कोई खेल, चिन्ह का कोई खेल नहीं है, मतलब इग्नोर करके भी हम चल सकते हैं, नहीं तो फिर लिखिए चलेगा पाँच गुणे चार बीस, क्यों? क्योंकि माइनस माइनस ऑटोमेटिकली प्लस। अगर आप 96 लेते हैं तो आपको पता है कि ये 100 से पाँच कम है, दिख रहा है ना, तो छियानवे में पाँच घटाना पड़ेगा, इक्यानवे। अगर आप 95 लेते हैं, अगर आप 95 लेते हैं तो हमको पता है कि ये 100 से क-, चार कम है, चार घटाइएगा, तो पंचानवे में पाँच घटाइए तब भी इक्यानवे, और अगर पंचानवे में चार घटाइए तब भी इक्यानवे। मतलब आपकी मर्जी कि आप इक्यानवे, अ, कैसे ले रहे हो, मतलब आप क्या कर रहे हो, घटा रहे हो या इससे इसमें घटा रहे हो या इससे इसमें घटा रहे हो, दोनों कंडीशन में सेम आंसर आना चाहिए, यानी nine one two zero is the right answer of this question. Done. सीख रहे हो आप, मुझे पता है सीख रहे हो आप, इसलिए शेयर एंड लाइक बिल्कुल आपका ये परम कर्तव्य है। जब आप हमारे थ्रू कुछ सीख रहे हैं, आपको एक अच्छी शिक्षा मिल रही है, तो आपका परम कर्तव्य बनता है कि वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक का बटन दबाएँ, ये आपका परम कर्तव्य है। नाउ 96 इंटू 97, देखिए अब खुद से भी दिमाग लगाइए, मैं चार स्टेप यहाँ बना देता हूँ, हालाँकि इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी अभी बना रहा हूँ, फिर आप धीरे धीरे सीख जाओ। खुद से आप बताइए 100 से कितना कम है ये, कहेंगे सर संतानवे है तो तीन कम होगा, और उधर 100 से कितना कम है, कहेंगे सर छियानवे है तो चार कम होगा, तो इधर तीन कम उधर काम कम, ओ सॉरी उधर चार कम, तो कम का गुना कम से करिए, चार तिया बारह, और कहिएगा सर इधर माइनस तीन था उधर माइनस चार था, माइनस माइनस प्लस हो गया, यानी हम चिन्ह को भूल गए। अब बताइए अगर हम संतानवे लेते हैं तो उधर वाला कितना कम है, कहेंगे सर चार कम है, तो संतानवे में चार घटाएँगे तिरानवे। अगर हम छियानवे लेते हैं तो इधर कितना कम है, इधर तीन कम है, छियानवे में तीन गया, यानी आपका right answer nine three one two is the right answer. Am I right? यानी छियानवे गुने पंचानवे, छियानवे गुने पंचानवे करेंगे नाइन वन टू जीरो, और अगर संतानवे गुने छियानवे करेंगे nine three one two. Clear?
हाँ, पंचानवे गुने संतानवे कितना कम है ये? पांच। इधर कितना कम है? कम देखना है कितना है, पांच कम है, तीन कम है, पांच तिया पंद्रह, पंचानवे है तो पांच कम है, संतानवे है तो तीन कम है, पांच तिया पंद्रह। और अगर पंचानवे लेंगे तो ये तीन कम है ना, तो कितना? बिरानवे। और अगर संतानवे लेंगे तो ये पांच कम है ना, संतानवे में पांच गए कितना? बिरानवे। यानी दोनों तरीके से आपका यही आंसर आना चाहिए, बिरानवे पंद्रह। अंठानवे गुने इक्यानवे कितना कम है ये? दो कम है, इधर नौ कम है, नौ दूनी, इधर दो कम है, इधर नौ कम है, नौ दूनी अठारह। और अगर आप अंठानवे लेते हैं या इक्यानवे लेते हैं तो दो कम है ना, नवासी। और अगर आप अंठानवे लेते हैं तो नौ कम है, तो अंठानवे में नौ घटाइए, नवासी। इक्यानवे में इधर देखिए ये कितना कम है, ये दो कम है ना, और ये कितना कम है, नौ है, तो नौ दूनी अठारह। और अगर आप इक्यानवे लेते हैं तो ये दो घटा देंगे तो नवासी, और अगर आप अंठानवे लेते हैं तो नौ घटाते हैं तो कितना, नवासी। यानी eight nine one eight is the right answer of this question. सीख चुके हो आप, मुझे पता है, एम आई राइट? जल्दी से लाइक का बटन दबाइए फिर तो। चलिए कुछ कठिन सवाल इसमें करते हैं, जैसे मैं अंठानवे गुने संतानवे, निन्यानवे गुने छियानवे, इक्यानवे गुने अट्ठासी, नब्बे गुने नवासी। चलिए अगर आप इतना सीख रहे हैं तो हमारे हिसाब से सही है। कितना स्टेप जाएगा ये? राइट साइड दो फिक्स है, लेफ्ट में आपके ऊपर डिपेंड करेगा, क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड। कितना कम है जी? कहेंगे सर दो कम है, उधर तीन कम है, दो तिया छह, माइनस माइनस प्लस, तो छह ना लिखकर क्या लिखना होता है, जीरो छह। सिंपल समझिए, अंठानवे है तो दो कम है सौ से, संतानवे है तो तीन कम है, दो तिया छह, छह ना लिखकर जीरो छह लिख दिया। अगर आप अंठानवे लेते हैं तो तीन कम है ना, तो कितना, पंचानवे। और अगर आप संतानवे लेते हैं तो कितना कम है, दो कम है, तो कितना, संतानवे में दो गया पंचानवे, या अंठानवे में तीन गया पंचानवे। जैसे आपकी मर्जी, नाइन फाइव जीरो सिक्स आपका आंसर आएगा। कितना कम है, एक कम है, इधर चार कम है, चार गुणे एक जीरो चार। समझिए इस चीज को, चार एक कम है, चार कम है, तो चार गुणे एक चार, तो चार नहीं लिख के जीरो चार। और अगर आप अगर आप छियानवे लेते हैं तो एक कम है पंचानवे, और अगर आप निन्यानवे लेते हैं तो चार कम है पंचानवे, मतलब निन्यानवे ये एक कम है और ये चार कम है, तो आप चार गुने एक करेंगे जीरो चार, और निन्यानवे में चार घटाएंगे क्योंकि तिरछा तिरछी गुना कर तिरछा तिरछी घटाना होता है ना, तो निन्यानवे में चार गया पंचानवे, छियानवे में एक गया पंचानवे जीरो चार। क्लियर है? कितना कम है, परेशानी देखो यहां पे आएगा नाइनटी वन इंटू एटी एट, ये परेशानी आएगा।
ठीक है, कितना कम है? नौ कम है। इधर कितना कम है? बारह, एक दो तीन चार, इधर चार ही स्टेप रहेगा, मतलब दो स्टेप उधर रहेगा। नौ कम है, बारह कम है, बारह नमा एक सौ आठ, आप यहाँ रख दीजिए एक सौ आठ। कहिएगा सर ये पॉसिबल है, एक सौ आठ घटाएंगे, कोई बात नहीं, I will try कि हम कुछ कर ले, ठीक है, एक सौ आठ कर लेंगे। यहाँ तक दिक्कत है नहीं तो फिर ऐसा करिए, बारह नमा एक सौ आठ का जीरो आठ लिख दिए। अभी हाथ में कितना, हाथ में एक सेकंड, पहले आप करिए nine one into eight eight, आठ नौ अठी बहत्तर, आठ नौ अठी बहत्तर, आठ आठ दो दस, ठीक है, सात दो नौ और एक दस, और सही है, आठ आठ दो दस, सात दो नौ और एक दस, और सात और एक आठ। हाँ, तो अभी कितना आया? अभी नौ कम है, आठ कम है, बारह नमा एक सौ आठ। समझिए इस चीज को, एक सौ आठ का आठ लिखा, हाथ में कितना होगा? एक। इक्यानवे में बारह घटाइए, कितना? इक्यानवे में बारह घटाइएगा सेवेंटी नाइन आता है। और अगर आप एटी एट में नौ घटाते हैं तब भी सेवेंटी, मतलब इक्यानवे में आप बारह घटा दीजिए या सेवेंटी नाइन, एटी एट में नाइन घटा दीजिए, सेवेंटी नाइन आएगा। और हाथ में एक इधर बचा था, बचा हुआ था ना, तो सेवेंटी नाइन प्लस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा? Eighty eight double zero eight is the right answer. Done. यानी यहाँ पे क्या लिखेंगे? एट डबल जीरो एट। बताइए कितना कम है? कहेंगे सर दस कम है। कितना कम है? ग्यारह कम है। ग्यारह दहें के एक सौ दस में क्या लिखेंगे? सिर्फ दस लिखेंगे, हाथ में एक बच गया। और नब्बे में ग्यारह गया उनासी, और नवासी में एक दस गया, वही उन्यासी प्लस एक अस्सी, एट जीरो वन जीरो। तो इस तरह के सवाल आपको परेशान ना करे, इसलिए ये वीडियो मैंने आपके लिए बनाया है कि जब संख्याएं सौ के नज़दीक हो और हमें इस तरह से इसका कैलकुलेशन करना हो, तो I hope कि ये बहुत इंपॉर्टेंट रहा होगा आज का क्लास आपके लिए। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करेंगे चैनल को, और बहुत अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के वीडियोस मैं आपके लिए कंटिन्यू लेकर आऊँ तो प्लीज़ बिल्कुल हमारे साथ एक्टिव हो जाइए, हमारे साथ जुड़ जाइए, बहुत मजा आने वाला है। Okay, bye bye.